आच्छ नेक्स वुषा और देटर्मिनेंट का कुर्शन है क्या कुश्टे हैं, रूट्स अलफा 1, बीटा एक्स 1, बीटा गामा 1 इक्वल टो जीरो और इंडिपेंडनेट आफ। independent of x मतलब alpha, beta, gamma या alpha, beta, gamma से तो इसका solution में जो term आ रहे होंगे उसके लावा जो बचेंगे उससे independent होगा जब भी एक column या 1, 1 हो तो आप बहुत इजी लिए हमने foundation में सीखा है r2 minus r1 and r3 minus r1 कर दीजिए तो क्या आएगा देखें x alpha 1, beta minus x, x minus alpha 0, beta minus x, right ये beta minus x, gamma minus alpha and this is 0 अब जब आप इस solve करेंगे, equal to 0 दिया है, तो इसके लिए 0 हो जाएगा, इसके लिए भी 0 हो जाएगा, तो केवाल इस 1 के लिए solve होगा, तो 1 के लिए क्या होगा बोलिए, जब आप 1 के लिए कर रहे होंगे, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, कि आगर आप थोड़ा से smart scale यूज करेंगे, तो beta minus x, beta minus x, x minus alpha, gamma minus alpha, आप चाहें तो इसमें beta minus x common ले लीजिए, तो इसका मतलब answer में एक beta तो आए गई, तो यानि beta से independent नहीं है, तो ना ये answer हो सकता है, ना ये answer हो सकता है, ये clear होगी बात, राइट, ये clear होगी, अब अगर मैं इसका multiply करूँ, तो देख ये क्या क्या बचेगा, 1, 1, x minus alpha, gamma minus alpha, अब अगर इसको हम solve करें, तो एक चीस समझ में आते ही, कि alpha cancel हो जाएगा, यानि independent of alpha, देखे, इतनी जल्ले आपने answer निकाल लिए, this equal to 0, अब आप इसके बाद ये करते, beta minus x, gamma minus alpha minus x plus alpha, equal to 0, देखे, alpha से alpha cancel, तो x equal to gamma, x equal to beta, तो इसका म beta पर depend करेगा, alpha नहीं आरा, तो independent of alpha, तो जिस step पर answer आजा है, उस step पर question को छोड़ दीजे, क्योंकि step saving भी, सबसे important है, competitive exam में score high करना है, तो step saving, shortcut, logics, concept, सब कुछ strong होना चीज़, जब भी आप बहुत अच्छा score कर सकते हैं, note करिये question को, yes, next question देखें कि next question क्या है, what is the value of the determinant, a c minus a, a plus b, a, b, c, इस तरह के questions में मैंने आपको पहले भी बोला था, आप चाहें, तो value लेके कर सकते हैं, कोई problem नहीं, जैसे suppose आपने a की value 1 ले ले, b की 2 ले ली, c की 3 ले ली तो हो जाएगा, and second important thing कि अगर आप चाहें, तो इसको, यह देखेंगा, इसको अगर मैं इसके add कर दू, तो क्या फाइदा होगा, अब steps कम लिखना, a plus b plus c, a plus b plus c, a plus b plus c, और अगर इस column को, इस column के साथ, subject कर दे जा, तो a से a cancel, b से b cancel, c से c cancel, तो देखें, मैं operation क्या लगा रहा हूँ, और operations को, जितना हो सके, तो a plus b plus c, आपने common लिए, और इस column में से minus इसको क्या, तो minus b minus c minus a, यहाँ पर क्या मिलेगा, 1, 1, 1, यहाँ पर क्या मिलेगा, बोलिए, a, b, c, right, अब आप चाहें, तो इसमें value रखे करेंगे, तो आप जली कर सकते हैं, compare to this one, यानि questions को कम से कम समय में solve करना बहुत important है, तो suppose a plus b plus c की value आपने 1, 2, 3 ली, तो 1 plus 2, 3, 6, और देखें, चा की value 1, 1, 1, 1, 2, 0 भी बना सकते हैं, 1, 2, 3, right, solve करिए, minus 6 into, आप देखिए, 3 minus 2, 1, 1 into 2, 2, 2, 2, minus 9, minus 7, right, इस 1 के साथ क्या 3 minus 1, 2, right, तो minus 6 into minus 3 means 18, आप 18 अंसर कौन देता है, वो देख लीजे, तो देखें, यहाँ पर रखा, 3 का square हो गया 9, 9 plus 4 plus 1 नहीं है, reject, यहाँ पर BC रखा, तो 6, आप देखें, यहाँ पर एक important चीज है, जब कभी भी ऐसा हो, 6 into 3 किया, तो 18 आया, right, और यहाँ पर रखा आपने, तो क्या होगा, देखें, 1 plus 4 plus 9, क्यों है, sorry, 1 plus 8 plus 27, right, 1 plus 8, यह हो गया 36, minus of 18, तो यह भी 18 है, normally इसे question का answer symmetric होते है, तो यही answer होगा, पर यहाँ पर जाके आपको अगर कभी ऐसा लगता है, कि यह दिक्कत है, तो अक्सर 1 के साथ यह दिक्कत होती है, आप value बदल लीजे, जैसे a की value 4 ले लीजे, आप क्या करिए, a की value को change कर लीजे, केवल एक value change करने से आपका, अब आपको यह clear हो गया कि यह तो answer यह है, यह answer यह, तो यह two reject हो गए, तो आप केवल एक value ले ले लेंगे तो हो जाएगा, तो किसी एक variable की, एक arbitrary constant की value change करके answer को cross check कर सकते हैं, right, note करिए, next question देखते हैं, next question क्या है, if p-q0, 0pq, q0p, option दिये हैं, कि इसमें से which one is correct, p is one of the cube root of unity, q is one of root of unity, p by q is one of the cube root of unity, and none of these, simple question है, क्या करेंगे, solve करके ही बता पाएंगे, p square, right, minus q के साथ किया, तो q square, this equal to 0, देखे, p cube equal to q cube, यानि p by q का cube equal to 1, यानि p by q equal to 1 by 3, यानि this is the right answer, p by q is one of the cube root of unity, right, note down this question, yes, next question देखते हैं, नेक्स कोशन में, omega यूस किया, omega cube root of unity बोला है, जहां पर भी, याद रखेगा, आप लोग अलग से मत लिखा गरी, आप यहीं पर लिखा गरी, omega 2 omega square, जैसे यहां पर 3 हो गया, omega cube क्योंकि 1 होता है, 2 omega square, 4 और यह हो गया 6 omega, right, और अगर आप ध्यान दें, तो इस तरह के कोशन में, अगर कुछ common निकलता है, तो ले लिए जिसे, इसमें 2 common है, इसमें 3 common है, तो आप ले ले ले, ना ले ले ले, ना ले तो भी चलेग, इसे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला, solve भी कर देते हैं, यह देखे, कितना जाएगा, 12 omega cube minus 12, omega cube 1 यह 0 हो गया, प्लस omega के साथ किया, तो देखे, 12 minus 12 omega, 12 minus 12 omega, plus 2 omega square के साथ किया, तो 6 minus 6 omega square, यह 0 हो गया, देखे, 12 omega, minus 12 omega square, minus 12 omega square, minus, sorry, P plus or minus 12 omega, यह सब आपस में cancel, तो answer will be 0, तो depend on question, क्या दिया है, question में, उसके उपर solution depend करता है, note करें question, yes, next question देखे, देखे, क्या है, if A inverse plus B inverse plus C inverse equal to 0, then, आपको यह value बता नहीं, मतलब 1 by A plus 1 by B plus 1 by C 0 दिया है, क्या करेंगे, solve कर लेते हैं, चाहे तो value ले सकते थे, आप A, B, C की अगर value ले ले, तो भी हो सकता है, पर यह condition दिये, तो इससे अच्छा ही है, कि आप इसको solve कर लीजे, 1 plus A into, देखे, 1 plus B into 1 plus C, 0 भी बना सकते हैं, पर उतना time waste मत करें, minus 1, plus 1 के साथ ले, तो 1 minus 1 minus C, 1 minus 1 minus C, plus 1 के साथ ले, तो 1 minus 1 minus B equal to 0, right, क्या हो गया, 1 plus A into, देखे, 1 plus B plus C, plus BC minus 1, plus, plus नहीं, minus of C, minus of B equal to lambda, 0 नहीं है, lambda, अब 1 plus A, देखे, 1 से 1 कंसल, right, यह कितना मिला, B plus C, plus BC, minus C, minus B equal to lambda, इसको भी open करें, देखे, A, B, plus C, plus BC, plus AB, plus AC, plus ABC, minus B minus C equal to lambda, right, BC से BC कैंसल, अब इसमें और यह देखे, क्या हुआ, अब अगर मैं इसमें ABC कॉमल ले लूँ, तो 1 by A, 1 by B, 1 by C, plus ABC equal to lambda, अब यह 0 दिया है, तो अंसर आ गया, ABC, right, no down,